नमस्कार किसान साथियों, अगर आप भी धान की रोपाई करते समय ही चार जरूरी काम करते हैं तो आप लोगों की धान के पौधे में शुरुआती दिनों में ही ज़्यादा से ज़्यादा कल्लों का फुटाव होगा, पौधा हरा भरा रहेगा और आप लोगों की धान की फसल से निकलने वाला जो उत्पादन होगा वो बढ़ जाएगा। अब वो चार जरूरी काम कौन से हैं, उन्हें धान की फसल में रोपाई करते समय कब, कैसे और किस तरीके से करना है, सही विधि से समझने के लिए वीडियो को पूरा देखें। और अगर आप लोग नंबर वन Kheti Baadi यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को ऐसे ही Kheti Baadi से संबंधित सही सटीक व व्यवहारिक जानकारी समय समय पे मिलती रहे। धान की रोपाई करते समय या फिर करने से पहले जो चार जरूरी काम आप लोगों को करना है उनमें से पहले नंबर पर है वैरायटी के हिसाब से पौध रोपाई के लिए खेत का सिलेक्शन। अब आप लोग यही सोच रहे होंगे कि धान की रोपाई के लिए क्या ही खेत का सिलेक्शन करें, तो मैं आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि आज के समय में भी हम में से ज़्यादातर किसान भाई अपने खेत की मिट्टी के हिसाब से वैरायटी का सिलेक्शन नहीं करते हैं। नतीजा धान की फसल से निकलने वाला जो उत्पादन है वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित देखने को मिलता है। तो हमारे कहने का मतलब यही है कि अगर आपके खेत की मिट्टी में जल को स्टोर करने की क्षमता ज़्यादा है, यानी आप लोगों के खेत में बरसात के दिनों में जो है जल भराव की स्थिति लंबे समय तक बनी रहती है, तो आप लोगों को एक ऐसे वैरायटी के ही पौधे की पौधरोपाई करनी चाहिए जिसकी फसल अवधि जो है वह लंबे समय की हो, पौधे की जो तने होते हैं वह मजबूत और लंबा हो, जिससे फसल पानी में गिरने की समस्या ना आए, जिससे आप लोग अपनी धान की फसल से अच्छा उत्पादन ले पाए। वहीं दूसरी तरफ अगर आपके खेत की मिट्टी में जल को स्टोर करने की क्षमता कम हो, यानी पानी जो है वह जल्दी जल्दी सूख जाता हो, या फिर आप लोग सूखा ग्रसित क्षेत्रों से हैं, तो आप लोगों को ऐसे वैरायटी के पौधे की पौधरोपाई करनी चाहिए जिसकी फसल अवधि जो है वह कम दिनों के, यानी फसल जल्द से जल्द तैयार हो जाती है। तो अगर आप लोग धान की खेती करते समय या फिर धान की रोपाई करते समय जैसी वैरायटी वैसी खेत का चुनाव करते हैं तो आप लोग अपनी धान की फसल से अच्छा खासा उत्पादन लेने के पहले पावदान पर अग्रसर हो जाते हैं। धान की रोपाई करते समय या फिर करने से पहले जो चार जरूरी काम आप लोगों को करना है उनमें से दूसरे नंबर पर है खेत की तैयारी। किसान भाई, अगर आप लोग अपने खेतों में धान की रोपाई करने जा रहे हैं तो खेत की तैयारी करना बहुत ही जरूरी हो जाता है। और खेत की तैयारी करते समय आप लोगों को दो विशेष बातों का ध्यान रखना है। पहला, जिस भी खेत में आप लोग धान के पौधे की पौधरोपाई करने वाले हैं उस खेत में पहले से लगाई गई फसल का, यानी जो पुराने फसल के अवशेष हैं, उन्हें पूर्ण रूप से हटा लेना है, जिससे आप लोगों की धान की फसल में दीमक का कम से कम अटैक हो। दूसरा चीज आप लोगों को यह ध्यान रखना है कि धान की रोपाई करने से एक हफ्ता पहले अगर आपके पास गोबर की सड़ी हुई खाद है तो प्रति एकड़ दो से तीन ट्रॉली गोबर की सड़ी हुई खाद खेत में फैलाकर अच्छी तरीके से जुताई कर लें। और अंतिम जुताई करने से पहले पहले प्रति एकड़ की दर से 60 केजी डीएपी, 20 केजी पोटास और 10 केजी जो है सागरिका दानेदार अपने खेतों में फैलाकर जो है जुताई कर लें। उसके साथ साथ आप लोगों को प्रति एकड़ आठ के जी जो है रिजेंट का प्रयोग करना है, जिससे कि फसल में शुरुआती दिनों में ही उनमें ज़्यादा से ज़्यादा कल्ले आए, पौधा हरा भरा रहे, जिससे आने वाले समय में आप लोग अपनी धान की फसल से एवरेज से ज़्यादा उत्पादन ले सकें। धान की रोपाई करते समय जो चार जरूरी काम आप लोगों को करना था उनमें से तीसरे नंबर पर है पौध रोपाई का सही समय व पौधे से पौधे की उचित दूरी। किसान भाई, अगर आप लोग धान की रोपाई करने जा रहे हैं तो आप लोगों को धान की रोपाई करते समय दो विशेष बातों का ध्यान रखना है। पहला, जब आप लोगों के धान की नर्सरी जो है वह 20 से 25 दिन की हो जाए, उस दौरान ही आप लोगों को धान के पौधे की जो है पौध रोपाई कर देनी है, क्योंकि अगर आप लोग इस दौरान करते हैं तो आप लोगों की धान के पौधे में शुरुआती दिनों में ही ज़्यादा से ज़्यादा कल्लों का फुटा होगा, कल्ला स्वस्थ रहेगा, हरा भरा रहेगा, जिससे आने वाले समय में आप लोगों को अपनी धान की फसल से अच्छा उत्पादन देखने को मिलेगा। दूसरा चीज, जब भी आप लोग धान के पौधे की पौध रोपाई करें तो पौधे से पौधे और लाइन से लाइन की दूरी जो है वह जरूर मेंटेन करें, क्योंकि अगर आप लोग धान के पौधे की पौध रोपाई जो है वह घनी कर देते हैं तो जो उसमें बालियां लगती हैं वह कमज़ोर लगती हैं। अगर आप लोग दूर दूर पौध रोपाई कर देते हैं तो आप लोगों के खेतों में जो है अनावश्यक ज़्यादातर जो है खरपतवार उग जाते हैं। तो अगर आप लोग अपने खेतों में जो है धान के पौधे की पौध रोपाई करने वाले हैं तो पौधे से पौधे और लाइन से लाइन की दूरी जो है वह जरूर मेंटेन करें। इसके लिए आप लोग अपनी वैरायटी के हिसाब से पौधे से पौधे की दूरी जो है 15 सेंटीमीटर और लाइन से लाइन की दूरी जो है वह 20 सेंटीमीटर पे कर सकते हैं। और अगर आप लोग अपने खेतों में कुछ ऐसी वैरायटी की पौध रोपाई करने वाले हैं जिनके पौधे में अधिक फुटाव होने के साथ साथ ज़्यादा बढ़वार देखने को मिलती है तो आप लोग जो है जो इसका डिस्टेंस है वो थोड़ा ज़्यादा रख सकते हैं। अगर वहीं दूसरी तरफ आप अपने खेतों में कुछ ऐसी वैरायटी का जो सिलेक्शन किए हैं जिनमें फुटाव और बढ़वार कम देखने को मिलता है तो आप लोग जो है पौध रोपाई की दूरी जो है वो थोड़ा कम भी कर सकते हैं। धान की रोपाई करते समय जो चार जरूरी काम आप लोगों को करना था उनमें से चौथे नंबर पर है खरपतवार नियंत्रण। किसान भाई, अगर आप लोग धान की रोपाई करते हैं और धान की रोपाई करते समय ही खरपतवार नाशी दवा का उपयोग नहीं करते हैं तो देखेंगे कि आने वाले समय में आप लोगों की धान की फसल में जो है वह तरह तरह के खरपतवार उग जाते हैं, जिनको अगर समय पर नियंत्रण ना किया जाए तो आप लोगों की धान की फसल में तरह तरह के कीट व रोग की समस्या आने लगती है। तो इसीलिए जब भी आप लोग अपने खेतों में जो है धान की रोपाई करें तो धान की रोपाई करने के जस्ट बाद यानी 2-3 घंटे के अंदर अंदर ही अपने खेतों में फिर से पानी भर कर जो है प्रीटाक्लोर जो है 50% इसी फार्मूले में जो केमिकल आता है उसे प्रति एकड़ 500 से लेकर 600 एम एल अपने खेतों में जो है छिड़क दें, जिससे आप लोग अपने खेतों में शुरुआती दिनों में उगने वाले तरह तरह के खरपतवार को बड़े ही आसानी से वो भी कम लागत में नियंत्रित कर सकते हैं, जिससे आप लोगों की धान की फसल में जो है अनावश्यक खर्च नहीं लगेगा, कीट व रोग की समस्या नहीं आएगी और आप लोग अपनी धान की फसल से आने वाले समय में अच्छा खासा उत्पादन ले पाएंगे। किसान भाई, ये थी धान की रोपाई करने से पहले और करते समय चार ऐसे जरूरी काम जो अगर आप लोग करते हैं तो आप लोगों की धान की फसल में शुरुआती दिनों में ही ज़्यादा से ज़्यादा कल्लों का फुटाव होगा, कल्ले हरे भरे रहेंगे और उनमें आने वाले समय में लंबी बाली के साथ साथ अच्छा उत्पादन देखने को मिलेगा। तो उम्मीद कर रहे हैं वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक इस वीडियो को शेयर करें और अगर अभी तक आप लोगों ने No1kheti baadi YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरीके की और भी बेहतरीन वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।